हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम सभी ने ट्रेन से लंबी दूरी की यात्रा करते समय ट्रेन में मिलने वाला खाना खा ही लेते हैं और जैसे कि हम सभी जानते हैं कि यह खाना ट्रेन के pantry car में ही तैयार करके पूरी ट्रेन में बेचा जाता है। तो आज के इस video में हम यही जानेंगे कि भारतीय रेलवे सभी ट्रेनों से pantry car क्यों हटाना चाहती है। तो इस video के अंत तक बने रहिए और video शुरू करने से पहले जल्दी से इस video को like कर दीजिए और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। pantry car को पैसेंजर ट्रेन के रेक से हटाने के कई कारण हैं, हम उन्हें एक एक करके अब जानेंगे। अग्नि दुर्घटनाओं को कम करें। भले ही पेंट्री कारों में आग और गैस विस्फोट के कारण दुर्घटनाएं बहुत कम होती हैं, भारतीय रेल उन्हें हटाने की योजना बना रही है। इससे pantry car से आग लगने की संभावना शून्य हो जाएगी। तस्वीर में ट्रेन की pantry car में आग लगने की घटना दिख रही है और यह आग अगले कोच में भी फैल गई। यात्रियों के लिए अधिक कोच। भारत में बढ़ती जनसंख्या और रेलवे यात्रा के लिए लगातार बढ़ रही मांग भारतीय रेलवे को रेक में अतिरिक्त कोच जोड़ने की मांग करती है। ट्रेन के रेक की लंबाई की कमी को देखते हुए अतिरिक्त कोच जोड़ना संभव नहीं है। आईसीएफ रेक में केवल 24 कोच हो सकते हैं और एलएचबी रेक में अधिकतम 22 कोच ही हो सकते हैं। लंबाई भारत में उपलब्ध प्लेटफॉर्मों की लंबाई और लगभग 120 किलोमीटर प्रति घंटे की उपयुक्त गति से रेक को खींचने वाले लोकोमोटिव की खींचने की शक्ति के कारण प्रतिबंधित है। उन्नत खाद्य वितरण प्रणाली। हाल ही में भारतीय रेल में भोजन वितरण प्रणाली में ई खान पान और जहाज पर खान पान का चलन है। कोई ऑनलाइन फूड ऑर्डर कर सकता है और आने वाले स्टॉप में ई कैटरिंग वाले कोच तक पहुंचकर ऑर्डर डिलीवरी कर देते हैं और ऑन बोर्ड कैटरिंग करने वाले लोग ट्रेन में अपना अच्छा खाना बेचते हुए स्टेशन ए से स्टेशन बी तक यात्रा करते हैं। इससे pantry car की ज़रूरत ख़त्म हो जाती है। अन्य रोचक तथ्य, प्रीमियम ट्रेनों और अधिकांश सुपरफास्ट ट्रेनों में pantry car में बना खाना केवल फर्स्ट एसी यात्रियों को परोसा जाता है और सेकंड एसी यात्रियों को शायद ही कभी परोसा जाता है। इसलिए pantry car कुछ ट्रेनों में सीमित संख्या में यात्रियों के लिए भोजन वितरित करती है। तो पैसेंजर ट्रेन के रेक से pantry car कोच को हटाने का यह एक और कारण है। प्रदूषण कम करें। रेलवे में एलएचबी कोचों के आक्रमण और उन कोचों की अपनी खुद की शक्ति का उत्पादन करने में असमर्थता के कारण ईओजी को दोनों छोर पर रेक में जोड़ा जाता है। ध्वनि और वायु प्रदूषण बहुत अधिक है और यह कुछ समय के लिए अनिवार्य है, जब तक कि एचओजी प्रौद्योगिकी का व्यापक रूप से उपयोग नहीं किया जाता है। ईओजी से प्रदूषण अपरिहार्य है, इसलिए उसी रेक से pantry car को हटाने से वायु प्रदूषण में थोड़ी कमी आती है। रेलवे को अधिक आय एसी को जोड़ने से न केवल यात्रियों को लाभ होता है, बल्कि रेलवे की आय में भी वृद्धि होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि इससे pantry car के कर्मचारियों का क्या होगा। ये कर्मचारी निजी कर्मचारी हैं और इससे रेलवे की अर्थव्यवस्था पर कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता है। वे हमेशा बड़े रेलवे स्टेशनों पर स्थित किचन में काम कर सकते हैं। मुझे लगता है कि मैंने पैसेंजर ट्रेन रेक से pantry car को हटाने के लगभग सभी प्रमुख पहलुओं को कवर कर लिया है। अगर आपको भी कुछ याद आ रहा है तो कृपया अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि भारतीय रेलवे सभी ट्रेनों से pantry car क्यों हटाना चाहता है। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।